हेलो एवरिवन आई वेलकम टू यू आल अन मैं चैनल दे शॉपिंग लवर गर्ल आई में देविका एस यू नो और आज हम पहुंच गए हैं फिर से सरोजने नगर मार्केट और मैंने explore किया है clothing items को तो अगर आप लोग भी देखना चाते हैं ये पूरा वीडियो तो continue करें मेरे साथ और मैंने इस वाली वीडियो में थोड़ा सा एक wedding purpose अगर किसी को clothing item चाहिए हैं तो वो वाला shop भी यहाँ explore किया है सरोजनी में ही तो अगर आप लोग भी आना चाहते हैं सरोजनी नगर मार्केट तो metro is the best option और pink line metro पर पड़ता है सरोजनी नगर का metro station जो है वो और वहाँ से gate number 1 से exit करते ही जस्ट सामने ही आपको सरोजनी नगर मार्केट का एक बड़ा सा board दिख जाता है और metro station के बाहर से ही मार्केट स्टार्ट हो जाती है तो चलिए अब हम फटाफट से स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो और मैं दिखाती हूँ आपको कि आज मार्केट में क्या-क्या लेटिस्ट और ट्रेंडिक कलेक्शन आया हुआ है लेट्स स्टार्ट आज मैंने एंटर किया है गेट नमबर दो से मैं हमेशा गेट नमबर तीन से ही एंटर करती हूँ लेकिन आज मैंने गेट नमबर दो से एंटर किया है जो ICIC बैंक के पास में है गेट में एंटर करते ही आपको सामनी ये बैंक दिखाए दे जाता है और यहां पर अभी मैं पहुंच गई थी 11 बजे के संथिंग तो मार्केट अभी पूरी लगी नहीं थी अभी मार्केट में बहुत जादा भीड हो जाएगी देखते देखते देखना शाम के 3-4 बजे तक तो आप जब भी आएं अरली मॉर्निंग आएं क्योंकि 10-11 बजे तक पूरा मार्केट लग जाता है और भीड बहुत कम मिलती हैं और आप अच्छे से बारगेन कर सकते हैं and you choose best stuff from here gate नमबर 2 से entry करते ही सामने चलते चलते सीधे जहां पर एक थोड़ा सा turn आता है न वहीं पर ये कोने पे shop है और इस वाली shop पर आपको clothing item भर-भर के मिल जाएंगी यहां पर आपको jeans, tops, lower, t-shirts, one-piece हर type की dresses आपको यहां easily available हो जाएंगी और इस shop का मुझे सबसे अच्छा system लगा कि यहां आपको जितनी भी dresses ना सभी 200 रुपे में मिलेंगी मतलब चाहे आप कोई भी चीज यहां से उठाओ चाहे jeans लो, tops लो या जो भी कोई भी चीज आपको पसंदाए सिरफ 200 रुपे की है तो यहां पर bargaining वाला जैसे कुछ लापडा ही नहीं रहता और ना जादा कुछ सोचना पड़ता है हर चीज आपको यहां पर सारा स्टफ आपको 200-200 रुपे में मिल जाएगा तो अब चलिए मैं दिखाती हूँ फटाफट से आपको यहां का कलेक्शन यहां ऐसे शॉप्स जो होती है देखने में बहुत छोटी-छोटी लगती है लेकिन जब हम उसके अंदर एंट्री करते हैं ओमाइगाड वहां इतना सारा स्टफ आपको मिल जाता है कि आप खुद भी एक बार तो कन्फ्यूज हो जाते हैं कि आपको क्या खरीदना है क्या नहीं खरीदना सभी सामान आपको यहां शर्ट हों चाहे गर्ल्स के लिए टॉप्स हों सब कुछ हर चीज दो सु रुपे में मिल रही है जादा तर इसमें ऐसे टॉप्स थे जो बाहर पूरे मार्केट में 350 की सेल में मिलते हैं लेकिन वो सभी भी यहां 200 की रेंज में थे अभी देखना अभी मैं पूरा वीडियो आपको जब दिखाऊंगे आगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको यहां ऐसी मिलेंगी तो पूरे मार्केट के अकॉर्डिंग चीपे स्ट में यहां आपको मिल जाएंगी office wear pants भी आपको यहां मिल जाएंगी और जो shrink वाले tops होते हैं बहुत सारी हर design हर चीज़ आपको almost यहां पर मिलने वाली है तो चलिए अब आप देखते रहें collection और फिर हम चलेंगे कहीं और market में पूरे market को explore करने के लिए यह वाली एक black color की बहुत ही प्यारी सी shirt थी जो मुझे बहुत पसंद आई थी और इसके बाद में आपको यहां पर tops मिल जाएंगे कुछ-कुछ ऐसे top भी थे इस shop पर जो बाकी कहीं 100-100 रुपे में मिलते हैं तो वो तो है इनको अपना budget balance करना पड़ता है इसलिए लेकिन जादा तर चीज़े मुझे यहां पसंद आई 200 की rate के according अब आप देख लीजिए आपको कैसा लगता है यहां का stuff बहुत सारी यहां पर आपको shirts मिल जाएंगी top मिल जाएंगे half net वाले मिल जाएंगे and peplum tops भी आपको यहां मिल जाएंगे उसके अलावा आपको यहां जैगिंस मिलने वाली हैं और यह देखिए एक polka dots का orange कलर का बहुत ही प्यारा सा था top और यह जो मैं अभी दिखा रही हूँ यह आपको दिख रही है pants जो आपको आप office wear यूज़ कर सकते हैं इसके अलावा जो आप कुर्तीज के नीचे wear करते हैं ना तो उस टाइप की pants भी आपको यहां available हो जाएंगी और जो सामने अभी आपको टॉप दिखाए दिये थे उपर वह वाले टॉप आपको पूरे मार्केट में 250 और 350 की range में available होते हैं लेकिन इस वाली पूरी शॉप में आपको 200 की range में ही मिल रहे हैं वैसे तो मार्केट में भीड़ कम थी लेकिन इस शॉप में भीड़ जादा थी क्योंकि बताया ना मैंने यहां पर stuff पूरा एक जैसा था और हर चीज का एक fixed price था 200 रुपए तो यहां पर शायद इस वज़े से जादा भीड़ थी लेकिन जो भी हो मुझे तो यहां का सामान पसंद आया था काफी और मैंने कुछ pieces लिए भी हैं अगर उसके लिए आप लोग मुझे comment करते हैं कि haul video बनाऊं या ना बनाऊं तो आप suggest करेंगे तो मैं haul video भी जरूर बनाऊंगी और share करूंगी कि मैंने सरोजनी से क्या-क्या purchase क तब तक आप देखिए यह क्रीम कलर का एक टॉप इसका प्राइज भी 200 था यह जो वाइट वाला टॉप है ना भी 3 लेयर वाला यह वाले टॉप आपको ना 400 की रेंज तक यहीं सरोजनी में मिलते हैं लेकिन यहीं इस वाली शॉपर्स तरफ 200 की प्राइज में मिल रहा था हुआ है उसके बाद मैं आ गई थी बाहर और बाहर ऐसे आपको बहुत सारे लोग मिल जाएंगी जो ऐसे कुले में समान बेचते हुए घूमते हैं इन भाया के पास नेकपीस थे बहुत ही प्यारी प्यारी चैंस थी ये मुझे बहुत अच्छ लगते इस टाइप की और इन्होंने सो स हंड्रेट की रेंज में आपको मिलती हैं उसके बाद में एक भाया थे जो ये डोरमेट सेल कर रहे थे और इन भाया ने टूफिफ्टी के दो पीस बताये थे लेकिन जब मैंने मना किया ना लेने से तो लास्ट में ये बारगेन करते करते हंड्रेट तक पहुँश गए थे और हंड्रेट में उने मुझे दो पीस डोरमेट देने के लिए हां कर दिया था तो इस तरीके से आप यहां बारगेन भी जरूर करें क्योंकि सरोजने में बारगेनिंग के बिना तो कुछ भी लेना बेवकूफी ही है उसके बाद मैं पहुँची हूँ अनदर एक और आपको इसका 350 प्राइज बताया था भया ने और इसके अलावा इनी भया ने अपने शॉप के बाहर एक स्टॉल भी लगाया हुआ था जिसमें आपको 150 के प्राइज में शॉर्ट्स मिल जाएंगी यह वाला टॉप भी 350 के बताया था भया ने यह वाली जो टी शुट्स थी भया ने 200 के प्राइज में बताया थी लेकिन ऐसी वाली टी शुट्स आपको बाहर सो सु रुपय में भी कई बर मिल जाती हैं और यह वही स्टॉल जो भया ने अपने शॉप के बाहर लगाया हुआ है 150 की रेंज में आपको यहां पर कुछ अच्छे पीस मिल सकते हैं जो आ आप पेर कर सकते हैं अपनी अच्छे जेंस और शॉट्स के साथ में तो 150 में शॉट्स का कलेक्शन था यहां कुछ इसमें कॉटन की थी और कुछ बहुत सारे अलग लग फैब्रिक्स थे उन सब की थी उसके बाद में मैं पहुंची थी एक ग्रैफिटी लेन के पास ही एक फिफ्टी फिफ्टी रुपीज में आपको टॉप सेल कर रहे थे मतलब यकीन मानिया पचास रुपए में कुछ भी नहीं मिलता है आज गल और पचास रुपए में यहां आपको टॉप्स मिल रहे हैं जिसमें आपको बहुत सारे बहुत अच्छी कंडिशन में मिल ऑर इनके अलावा इनके सामने भी एक ओर भाया थे वह वाले भी पचास पचास रुपए में ही आपको ऐसे वाले टॉप्स सेल करते हुए दिखेंगे यह वाले भाया यह पचास पचास रुपए के टॉप जितना भी तोप है अभी आपको दिखा रही हूँ ये सारे पचास पचास रुपए में है इस वाली स्टॉल पर आपको बहुत साइच चीज़ें ऐसी मिलेंगी जो आपको 250 की रेंज में यहीं सरोजनी में मिलती हैं लेकिन वही चीज़ें आपको यहां सिरफ 50 रुपए में मिल रही हैं तो मतलब आप हम पटाफट से इन भजगा कलेक्शन देखते हैं और आगे निकलते हैं और मैं दिखाती हूँ आपको आज का लेटेस्ट वाला और कलेक्शन जो सरोजनी में फिलहाल आया हुआ है उसके बाद में अनदर हम एक और चक्री वाले स्टॉल पर पहुँच गए हैं यहां पर 200 रुपय की सेल का बोर्ड लगा हुआ था जो आपको वीडियो में भी दिखाई दे रहा है और यहां पर सभी टॉप जितने भी थे सब 200 की प्राइज में थे यहां पर जितने भी टॉप हैं लगभग पर आपको फ्लॉरल प्रिंट मिल जाएगा और अभी देखना मैं अभी आपको इस चक्री वाले में से स्टॉल में से निकाल के बहुत सारे ऐसे ट्रेंडी पीस दिखाने वाली हूँ जो आपको इसी मार्केट में 500 में भी मिलते हैं और 350 की रेंज में भी मिलते हैं देखिए ये वाले ये जो टॉप है ना ऐसे क्रोप टॉप ये वाले 350 से कम कहीं भी नहीं मिलते हैं एक ये वाला पीस देखना ये तो आपने बहुत बार देखा होगा ऐसे वाले टोप मैंने अपनी खुद की वीडियो में भी कई बार शेर किये हैं उसके बाद मैं गई थी खन्ना साडीज वाली शौप पर यह है शौप नमबर 13 बाबू मार्केट सरोजनी नगर में तो अगर आपको अपने वैडिंग परपस के लिए शौपिंग करनी है और साथ ही साथ आप सोचते हैं कि सरोजनी भी जायाती हूँ तो दोनों काम आप यहां कर सकते हैं आपको यहां पर साडीज मिल जाएंगी 1500 की रेंज से स्टार्टिंग जिसमें आपको नैट, सिल्क, जॉर्जट और इसके अलावा टाफटा सिल्क जितने भी परकार की साडियां होती हैं आपको यहां पर सभी टाइप की साडीज मिल जाएंगी और अगर आप लेंगा लेने में इंट्रस्टेड हैं तो आपको यहां लेंगा भी मिल जाएंगे चाहे वो ब्राइडल हो, नोन ब्राइडल हो या गरलिश टाइप के हो आपको यहां सारा कलेक्शन इजिली मिल जाएगा और यहां इन भाया के पास में जो ब्राइडल लेंगो का कलेक्शन है वह वाला स्टार्टिंग है तीन हजार की रेंग से तीन हजार में गाइज कुछ भी नहीं आता है और इन भाया के पायसा ब्राइडल लहंगा सिरफ तीन हजार की रेंज में अगर आपको स्पेशल ब्राइडल लहंगों के लिए अगर कलेक्शन देखना है तो उसका भी वीड वीडियो मैंने एक्स्प्लोर किया था सदर बजार में वहाँ एक भाईया है सुहेल भाईया तो उनकी शॉप का मैंने वीडियो बनाया था अगर आप स्पेशल शादी के लिए लिना चाहते हैं तो उनका भी मिल जाएगा आपको और यह जो मैं लहंगा अभी दिखा रही हू वेडिंग परपद से तो आप एक बार सरोजी में इन वाली शॉप्स को भी जरूर एक्स्प्लोर करें इन भाईया के पास में लहंगा और साडिस का एकदम बढ़िया कलेक्शन है और अपना सबसे बेस्ट कलेक्शन भाईया भी दिखा रहे हैं आपको अभी यह भाईया द इसमें आपको ब्लाउज और लहंगा और दुपट्टा मिलने वाला है फिरोजी कलर का बहुत ही यूनिक सा पीस लगा मुझे यह सिल्क का और इसमें आपको अंदर कैन कैन भी लगी हुई मिल जाएगी और इसके अलावा अगर आपको ब्लाउज में इनर लगवानी है तो वो भी भया लगवा के दे देते हैं दुपट्टा आपको यहां मिलने वाला है पिंक कलर में जो बहुत ही एकदम एलिगेंट सा लुक आपको यहां देगा और 2.5 मिटर लेंथ है इस दुपट्टे की और इसके एंड में आपको टसल भी मिलेंगे तो बहुत ही सुन्दर सा हैवी लेंथ का दुपट्टा है और बहुत ही यूनिक सा पीस लगा मुझे ये कैन कैन भी मिलेगी और इसके अलावा भया ने कहा था कि अगर कोई कस्टमर इनका स्टिश करवाना चाहता है ने मतलब आल्टर करवाना चाहता है अपने ड्रेस को तो यह लोग वो भी करवा देते हैं यहीं इसके अलावा यह जो साडी आप देख रहे हैं यह भया ने 2000 की रेंज में मुझे बताई थी और यह ब्राइडल कलेक्शन है इनका गोटा और जरी का इस पर वर्क आपको मिलने वाला है और बहुत ही यूनिक पीस लगे थे मुझे हैवी साडी का कलेक्शन अभी मैं आपको फिलाल दिखा रही हूं लेकिन इसके अलावा आपको यहां गर्लिश टाइप की साड़ियां भी मिल जाएंगी यह है एकदम होट रेड कलर में साड़ी जो है ब्राइडल कलेक्शन का ही हिस्सा और यह वाली भी भयाने 2200 रुपय की बताई थी बहुत ही ब मार्केट को एक्स्प्लोर करने के लिए और यहां पर यह एक भया सॉक्स सेल कर रहे थे जो इन्होंने 120 रुपीज की तीन पीस बताये थे मुझे लेकिन यह लोग शुरू में ऐसे ही बोलते हैं लास्ट में यह सो रुपय में भी चार पांच पीस दे देते हैं तो कभी भी जितना बोलते हैं उतना प्राइज मत दीजिए एक बार बार गेनिंग जरूर कीजिए उसके अलावा इनके पास हैंड कलफ भी थे जो सो सो रुपय की रिंज में यह दे रहे थे फिर मैं पहुंची थी इस वाली शौप पर जहां पर आपको सो सो और डेड़ सो डेड़ सो में सेल लगी हुई मिलेगी जिसमें आपको टॉप और लोवर्स मिल जाएंगे तो आज की वीडियो में बस इतना ही और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज इन्हें लाइक शेर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन ब पारकेट के बारे में भी जानना चाते हैं या वीडियो देखना चाते हैं तो मुझे उसके बारे में भी कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं I love to read it और मैं मिलती हूँ आपसे next वीडियो में आप बने रहे हैं मेरे साथ तिल देन बाई बाई